दोस्तों, अगर आप भी website क्रिएट करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको बिल्कुल फ्री मेथड बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप free domain, free web hosting का यूज़ करके एक website क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब हम अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं कि भैया किस तरीके से हम फ्री में website क्रिएट कर सकते हैं, जिसके लिए हमें domain भी परचेज ना करनी पड़े, हमें hosting भी परचेज ना करनी पड़े। तो सबसे पहले आपने जानी है गूगल के अंदर और यहाँ पे आपने सर्च करनी है InfinityFree. और सबसे पहले जो साइट आपके सामने आएगी इस website को आपने ओपन कर लेनी है InfinityFree डॉट कॉम और यहाँ पे आपने रजिस्टर कर लेनी है। यहाँ पे आपने अपनी ईमेल फिल करनी है, हम यहाँ पे अपना ईमेल फिल कर देते हैं। देन आपने यहाँ पे अपनी पासवर्ड क्रिएट कर लेनी है। यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करनी है और साइन अप के बटन पे क्लिक कर देनी है। देन आपके ईमेल के ऊपर एक कंफर्मेशन मेल जाएगा, आपने उस मेल को कंफर्म करनी है। तो हम यहाँ पे अपना जीमेल ओपन कर लेते हैं। आपके जीमेल के अंदर कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन आया होगा, आपने यहाँ वेरीफाई ईमेल एड्रेस इसके ऊपर क्लिक करनी है और सिंपली अपने InfinityFree अकाउंट को वेरीफाई कर लेनी है। ओके, यहाँ तक तो आपने InfinityFree डॉट कॉम के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट किया। अब आपने InfinityFree डॉट कॉम के ऊपर अपना hosting अकाउंट क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे आपको up to three hosting account create करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके ज़रिए आप अपनी वेबसाइट्स को लाइव कर सकते हैं, website बना सकते हैं। तो यहाँ हम क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सब domain के अंदर अपने business का नाम दे देंगे। अगर आप यहाँ पे कस्टम domain भी इंक्लूड करें तो यहाँ पे कस्टम domain भी इंक्लूड कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने domain परचेज किया हुआ है ऑलरेडी किसी रजिस्ट्रार से, उस domain को आप यहाँ पे कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसे भी कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट करने के लिए आपने यहाँ पे कस्टम domain इसके ऊपर क्लिक करनी है। यहाँ पे अपने उस domain का नेम देनी है जो domain आपने परचेज किया हुआ है। देन आपने जानी है अपने रजिस्ट्रार के डैशबोर्ड के अंदर, वहाँ पर आपको डीएनएस सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। डीएनएस सेटिंग के अंदर आपने ये नया नेम सर्वर ऐड कर देनी है। नया नेम सर्वर आपने क्या डालनी है, ये फर्स्ट सेक्शन के अंदर आपने डालनी है N S one dot infinity free dot com और सेकेंड कॉलम के अंदर आपने N S two infinity free dot com आपने ये इंक्लूड करके उसे सेव कर देनी है। देन आप जब यहाँ चेक अवेलेबिलिटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका domain कनेक्ट हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से तो आप कस्टम domain को भी कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी साइट और भी प्रोफेशनल दिखेगी। ओके, अगर आप free domain यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सब domain क्रिएट करनी होगी। मीन्स कि ऑलरेडी यहाँ पे domain एक्सटेंशंस लगे हुए हैं, उन domain एक्सटेंशंस के ऊपर आपने अपने business का नेम देना है। जो भी सब domain आप देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे राहत फैशन। ओके, हम अपने ट्रेड नेम यहाँ पे दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम domain एक्सटेंशन चूज़ कर लेते हैं। अब ये इतने सारे domain एक्सटेंशंस आपको मिल रहे हैं। इन domain एक्सटेंशंस में से बारी बारी से आपने चेक कर लेनी है, जो मेन जो domain एक्सटेंशन आपने पसंद आए या जो domain एक्सटेंशन अवेलेबल हो उस domain एक्सटेंशन को आपने यहाँ से चूज़ कर लेनी है। तो हम यहाँ पे फ्री डॉट एन एफ को चूज़ करते हैं और यहाँ चेक अवेलेबिलिटी इसके ऊपर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इसकी अवेलेबिलिटी है या नहीं है। तो ये domain अवेलेबल है, हमारा domain हो जाएगा पूरा Rahat fashion dot free dot F. Okay, ये हमारा domain होने वाला है। अब यहाँ पे अपनी अकाउंट लेबल को एक नाम देनी है, तो अकाउंट लेबल नेम में आप अपने domain का नाम भी रख सकते हैं या व्हाटएवर आप यहाँ पे नाम देना चाहें दे सकते हैं। ओके, तो हम यहाँ पे अपना domain नेम ही रहने देते हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे अपनी होस्टिंग की पासवर्ड क्रिएट करनी है। यहाँ पे हम अपने पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपने क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करनी है। तो यहाँ आपके सामने कुछ इमेजेस आएंगे, इन्हें आपने वेरीफाई करनी है। यहाँ पे ब्रिज, हम यहाँ पे ब्रिज को वेरीफाई कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपका hosting account infinity free dot com के ऊपर क्रिएट हो जाएगा। अब इस होस्टिंग के ऊपर आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, तो इसके अंदर आपको पाँच जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है। यहाँ पे कंट्रोल पैनल भी मिल जाता है, जिसके अंदर आप अपने फेवरेट सी एम एस को इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके ऊपर आप अपनी Website को क्रिएट कर सकते हैं। तो आपने यहाँ फिनिश इसके ऊपर क्लिक करनी है। अब आपने यहाँ पे कंट्रोल पैनल के अंदर लॉगिन करनी है, तो यहाँ से कंट्रोल पैनल के अंदर लॉगिन कर सकते हैं। फाइल मैनेजर को आपने एक्सेस करनी है तो यहाँ से फाइल मैनेजर को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपने अब यहाँ पे Wordpress को इंस्टॉल करनी है तो आप यहाँ पे यूज़ करेंगे सॉफ्टाक्लूज इंस्टॉलर का, या किसी और भी सीएमएस को इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने होस्टिंग के ऊपर तो आप यहाँ से सॉफ्टाक्लूज इंस्टॉलर का यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पहले कंट्रोल पैनल को ही ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर भी आपको सॉफ्टाक्लूज ऐप इंस्टॉलर का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से जाकर के भी हम Wordpress को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक नोटिफिकेशन आएगा, आपने यहाँ से सिंपली इसे अप्रूव करनी है। ये टर्म्स कंडीशन के अकॉर्डिंग है। यहाँ पे जब आप इसे अप्रूव नहीं करेंगे तो आपका होस्टिंग इनेबल नहीं होगा, तो ध्यान रहे कि आपने उसे अप्रूव करनी है। ओके, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपके सामने होस्टिंग पैनल का यहाँ पे कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपने चूज़ करनी है सॉफ्टाक्लूज ऐप इंस्टॉलर, जिसके थ्रू हम अपनी होस्टिंग के ऊपर Wordpress या किसी अदर सीएमएस को इंस्टॉल करेंगे और उस पर हम अपनी साइट को क्रिएट करेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे आपने चूज़ कर लेनी है कि कौन सी सीएमएस आप यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं। हम यहाँ पे सबसे पॉपुलर जो है Wordpress, इसे ही यूज़ करेंगे। तो आपने यहाँ पे Wordpress इसको इंस्टॉल कर लेनी है और इसे एक्टिवेट कर लेनी है। ओके, यहाँ पे आपने अपना एडमिन यूज़र नेम पासवर्ड देनी है।
तो अब हमारी होस्टिंग के ऊपर यहाँ पे Wordpress CMS इंस्टॉल हो रहा है। Wordpress CMS इंस्टॉल होने के बाद आपने Wordpress डैशबोर्ड के अंदर लॉगिन करनी है और वहाँ से आप अपनी साइट को आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। अब Wordpress के ऊपर आपने साइट किस तरीके से क्रिएट करनी है, पेजेस किस तरीके से क्रिएट करनी है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी बहुत सारी डेडिकेटेड वीडियोस बनाई हुई है जो कि आप हमारे चैनल के ऊपर जा करके देख सकते हैं और WordPress web designing from the zero आप सीख सकते हैं। ओके, तो फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये Wordpress CMS यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है हमारी होस्टिंग के ऊपर। अब हम अपनी साइट का एक ओवरव्यू देख लेते हैं। तो हम यहाँ अपनी साइट के domain के ऊपर क्लिक करेंगे URL के ऊपर और कुछ इस प्रकार से हमारी साइट ओपन हो जाएगी। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारी साइट ओपन हो रही है। हमें Wordpress डैशबोर्ड के अंदर लॉगिन करनी है तो हम यहाँ Wordpress डैशबोर्ड के URL के ऊपर क्लिक करेंगे और सिंपली हम अपने Wordpress डैशबोर्ड के अंदर लॉग इन कर लेंगे। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपने सीख लिया होगा, समझ लिया होगा कि अगर आपने फ्री में Website क्रिएट करनी है, free domain के साथ क्रिएट करनी है, free hosting के ऊपर क्रिएट करनी है, तो कहाँ से क्रिएट करनी है और किस तरीके से क्रिएट करनी है। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल, कोई डाउट्स है तो आप नीचे हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज आप हमें Instagram और Facebook पे भी ज़रूर फॉलो करें। और अगर आपको किसी प्रकार की कोई भी इशू आती है तो आप हमें एनी टाइम कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।